हेलो फ्रेंज, वेल्कम टो अवर इंसाइड एज्युकेशन क्लास, माईसेल तारा प्रजापती, तो आजे आपने जोईशू चैप्टर ट्रण लों द्विचल सुरेक समिकरन युगमा, तो द्विचल समिकरन युगमा आपमें जोई होतु, तेने उकेन मिलवानी आलेखनी पद्धाती, एटलेके ग्राफिकल मेथड, अने आजे आपने जोईशू सुरेक समिकरन युगमा, उकेन मिलवानी बेजिक रित, तो ग्राफिकल मेथड, एटलेके आलेखनी रित, एक बमेतिक रित हती, आपने जोईशू बेजिक रित, तो तेने त्रण बेजिक रित हो छ आदेशनी रित, लोपनी रित अने च्वाक्री गुना कारनी रित तो आदेशनी रित ने अपने अंग्रेजिमा कैसू सब्स्टिटुशन मेथाद, सब्स्टिटुशन मेथाद अने लोपनी रित ने अपने कैसू एलिमिनेशन मेथड आने जोक्री गुणा करनी रितनी ग्रोस मल्टिप्लिकेशन मेथड तो आजे आपने आदेशनी रित सिखी सु तो त्यानी आज्या बेजिक रित एथले के गाणात्री करें देज आपने त्यानों उकेल मिल वीशु तो स्वात्याइ थ्रन पोइंट एक एकना एक्जामपल्स साथे आपने आदेशनी रित सिखी सु तो स्वात्याइ 3.3 question 1 नेचना द्विचल सुरेक समिकरन इंभूक मने होकेल आदेशनी रितन मेरुवेवो तो आदेशनी रितम आपने क्यों करी सु पहला तो जो जे पन समिकरन आप्या छे आपनों समिकरन आपने step 1 हवे जे पर समिकरण आपने simple लगे 10 समिकरण ने आपने एकचल समिकरण मा लखे शूँ आपने step 2 सुथाई जासे कि कोई पर एक समिकरण ने एकचल मा लखे तो आपने समिकरण keeping यह ने लखे तो X ना स्वरुप मा लखे इसको सु थाई जासे Y प्लस 4 तो आथाई क्यों समीकरण 3 तेवीज रिते तमें X प्लस Y मा थी पन X ने चलतारीके लई सको छो कातो तमें Y ने पन चलतारीके लई सको छो तो आवे सु करीशू तो समीकरण 3 मा जे आपने X ने की मत मली तो आपने बीजा समीकरण मा मुख्षू यह लोगे मैं समीकरण 3 समीकरण 2 मा थी मेर विए तो आपने क्या मुखिस समीकरण 1 मा तो स्टेप 3 सुथाई जासे एक्वेशन यह लोगे समीकरण 1 मा एक्स ने की मत मुख्था तो सुथाई जासे X प्लस Y इस इकल तो 14 और एक्स सुथाई हो Y प्लस 4 माटे Y प्लस 4 प्लस Y इस इकल तो 14 माटे Y प्लस Y 2Y प्लस 4 इस इकल तो 14 माटे 2Y इस इकल तो 14 माइनस 4 10 माटे Y इस इकल तो 10 बाइ 2 5 तो आपने मढ़े गो Y हवे आ Y ने की मत तम्हें समीकरण 1 खातो 14 माँ 2 मा मुख्था तो तम्हें सुमाडे जासे एक्स तो स्टैक फोर्स सुथाई गयों य बराबर 5 समीकरण 1 मा मुख्था तम्हें समीकरण 1 मा पन मुख्था तो आपने समीकरण 2 मा पन मुख्था तो तो आपन Y ने तो माटे X केटला था से 14 माइनस 5 9 तो आ मरी क्यों आपने उके X पराबर 9 और Y is equal to 5 तो आपने ला समीकरण 1 मानों उकेल छे तो हवे जो तम्हें X नी किमत और Y नी किमत आप बन्हें समीकरण 2 मा मुख्था तो ते बन्हेंने सैटिस्फाइब करता आसे तो आपने शो करें कि कोई पर एक समीकरण मा थी कोई एक चलनी किमत सो दिली थी बिजा चलमा लेके X नी किमत आपने इंग्या शो करें Y चलना स्वरुप मा आपने X नी किमत मिलवी पचि ते X नी किमत जिव एक्ष्ट्रा समीकरण हाथू एमा आपने मूखी तो आपने Y नी किमत मली अनि पचि Y नी किमत आपने कोई पर समीकरण मा मुख्षू तो आपने X नी किमत मल से तो विजू उदारन जोए तो बे नमबर S-T is equal to 3 S by 3 plus T by 2 is equal to 6 तो अई आपने चल S अने T मा आपने छे तो पहलू समीकरण सुथाई जासे S-T is equal to 3 आथाईगी equation 2 हवे आ समीकरण ने आपने व्याफक स्वरुप मा लखे तो सुथासे 2S minus 3T is equal to 6 into 6, 36 आथाईगी equation 2 हवे आथाईगी आपने step 1 हवे step 2 सुथासे step 2 सुथासे step 2 सुथे कोई एक समीकरण मा थी कोई एक चलने की मसो दिलो तो step 2 तो एग्याँ थी simple equation कोई थासे equation 1 तो त्याँ थी आपने S ने की मसो दिलाइए तो 2 plus 3 हवे step 3 सुथासे तो आपने मल्यू equation 1 मा थे तो अवे आपने सुखर इसे equation 2 मार S ने की मत मुगी सुख मते 2 into t plus 3 minus 3 t is equal to 36. मते 2 t plus 6 minus 3 t is equal to 36. माठे 2T-3T-T is equal to 36-6 30 तो T इसु मरी भी आपने minus 30 हाव इसु कर इसु step 4 equation 1 मा T नी किम्मत मुखता ओके T नी किम्मत मुखता आया किम्मत ठोशु थे जासे S-T is equal to 3 माठे S minus minus plus 30 is equal to 3 माठे S के टला थासे 3 minus 30 minus 27 तो आपने उके लो किवा माणे S बराबर minus 27 अने T बराबर minus 30 त्रोण नम्बर ने एक्जाम्पल तमी जाते प्राहितना करीशको छो हावे च्वाथा नम्बर ने तो आने आपने पेला आपोइंट दूर करवा माठे सु करीशू बने बाजू 10 10 वडे 2 बने है आपने लखे देए बने आने एक्ग्रेशन 1 ऍएक्ग्रेशन 2 तो इने असु लखे इक्ग्रेशन 1 अने तुने 10 वडे बने बाजू गोमिता अने बने बाजू 10 वडे मल्टीप्लाי कर्ता तो सुथाई जासे 2x plus 3y is equal to 13 कछे 4x plus 5y is equal to 23 तो आथाई क्यों आपको equation 3 अन्य आथाई क्यों equation 4 तो हमें कोई एक equation ने आपने सुखरी सुख कोई एक चल्ना स्वरूपमा लाथी सुख तो from equation 3 आपने सु लखी सक्के तो सुमर से x is equal to 3 जासे 13 minus 3y by 2 तो हमें equation 4 मा x ने किमाद मुक्ता तो सुमर से आपने 4 4x plus 5y is equal to 23 मा टेक 4 13 minus 3y by 2 plus 5y is equal to 23 मा टेक अन्या multiply अन्या division थे जासे 4 by 2 अन्या 2y जासे तो 32 जा 26 minus 6y plus 5y is equal to 23 मा टेक 26 एक अन्या जासे जासे हावे शुकर इसू हावे y बराबर 3 equation 3 मा मुक्ता तम्हें जो इन्या x बराबर आमा पन y ने किमाद मुक्ता तो पन चाल से तो पन तमने x ने किमाद मुक्ता से तो 2x plus 3y is equal to 30 माटे 2x plus 3 into 3 9 is equal to 30 माटे x is equal to sorry 2x is equal to 13 माइनस 9 3 1 4 तो x is equal to 2 तो आपने सुके मत माई x बराबर पे हैं अनि y बराबर त्रण या पेला समिकरान योग मनाओ के लो छे 5 नमबर रूट 2x plus रूट 3y is equal to 0 रूट 3x minus रूट 8y is equal to 0 तो एक्वेशन 1 एक्वेशन 2 तो तो एक्वेशन 1 एक्वेशन 1 पर त्या आपने सुके साखें x बराबर रूट 3y upon root 2 पराण तो के वाथ हैं मैनास तो गे x नी किमाथ एक्वेशन 2 मा मुखता एक्वेशन टुमा X ने किमात मुटता तो आपने सुमर से रूट 3X माइनस रूट 8Y इस इक्वल तो 0 माइनस माटे रूट 3 इंटू रूट 3Y अपन रूट 2 माइनस रूट 8Y इस इप्वल तो 0 माटे रूट 3황्ट रूट 3 रूट 4 TIMे रूट 3 ऄिंटर Y माइनस रूट 2 इंटर रूट 8 रूट 8 इंटू 2 इस इक्वल इन रूट 3 इस इक्वल तो 0 कार्कि रूट 2 जिरू साथे मल्टिप्लाइ था से जीरो थे जासे, जो 3y-4y is equal to 0, तो आपने y से मन्या, 0, हावे जो आपने y निके मत इक पेशन 1 के 2 मा मुख्य से तो आपने x निके मत मन्या के विमार से, 0 जिमार से, ओके? 6 नमबर, तो आने तो पहला आपने, सिंपल फॉर्म मा लखेशू, विया पक्सपर्ट मा, जो चुथा से, 3 इंटो 3, 9x-10y is equal to minus 12, then 2x plus 3y is equal to 30, कारेंके 2 इंटो 3, 6 थासल असा, तो इन्या, छेद मा 6, इन्या पन छेद मा 6, तो बनने, कैंसल थाई जासे, तो आना पची तमे, आपने, सिंपल स्वरूप मोड़ी गये, बनने एक पेशन ना, तो तमे, जाते प्रेत्ना करी शको छो, Q2, 2x plus 3y is equal to 11, अने, 2x minus 4y is equal to minus 24, इन्या, उक्यल शोदो, अने, एवो एम शोदो, कि जेथी, y is equal to mx plus 3y, तो एक्वेशन के बाचे, 2x plus 3y is equal to 11, आचे, एक्वेशन 1, 2x minus 4y is equal to minus 24, आथाएगी एक्वेशन 2, हावे, कोई एक, कोई एक चल्मनी की मज सोदी लाइए, तो, एक्वेशन 2 पर्थी सुख काई सके, तो, 3x is equal to minus 24 plus 4y, बाचे, x is equal to, शुखेशन 2, एक्वेशन 2 implies x is equal to minus 24 plus 4y by 2, तो, उपर्थी पर्थी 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 कामनी कर से, शुखेशन 2y minus 12, तो, आपने मोड़ी के x, तो, अभी, एक्वेशन 1 मा, एक्वेशन 1 मा, x बाबर 2y minus 12 मुफ्ता, चापने सुमर से, 2, 2x plus 3y is equal to 11, माटे, 2 into 2y minus 12 plus 3y is equal to 11, माटे, 2 into 2y minus 12 plus 3y is equal to 11, minus 24 plus 3y is equal to 11, माटे, 4 plus 3, 7y is equal to 24 plus 11, 35, माटे, y is equal to 5, आपने एक्वेशन 3 मा, आपने एक्वेशन 3 मा, मुफ्ता, एक्वेशन 3 मा, y बाबर 5 मुफ्ता, तो सुमरी जासे, x is equal to 2 into 5, 10 minus 12 is equal to minus 2, तो एक्वेशन 2 आने y सुमरी गया, x बाबर minus 2, आने y बाबर 5, हावेशन 2 की दूछे, के m किटला होई, तो आप मने y is equal to mx plus 3, माने, तो जो होँ यार, x अने y नी किमत मुखी देश, तो मने m माली जासे, yes, so y is equal to 5 is equal to minus 2m plus 3, माने 5 minus 3, 2 is equal to minus 2m, माने, m is equal to minus 1, तो मने y एक्वेशन 2 मारी, minus 1, हावे, question 3, नीचे नी समस्या उपर थी, विचल सुरेक समिकरन य यूपमा मिलवो, अनि तेमने उखेल आदेशनी रितेम मिलवो, तो 1 नंबर छे, के 2 संख्याओनों ता भावत 26 छे, अनि एक संख्या, बीची संख्या करता 3 गणी छे, तो ते 2 संख्या सोदो, तो धारो के, धारो के, प्रथम संख्या, x छे, अनि बीची संख्या, y छे, बन्ये नो ता भावत 26, एट लेके, x-y is equal to 26, आथा, इकुद फ्रेशन वान, हावे, सुके छे, एक संख्या, बीची संख्या ती 3 गणी छे, लेके, प्रथम संख्या, बीची संख्या ती 3 गणी छे, आथा, एकुद फ्रेशन टू, हावे, आपने एक चल्मा जा पेलू छे, आपने सुकरीशू, एकुद फ्रेशन टूनी किमद, एकुद फ्रेशन वान मा मुक्ता, जो सुथा जैसे, एकुद फ्रेशन वान मा, x is equal to 3y मुक्ता, जो सुमार से आपने, 3y minus y is equal to 26, माते 2y is equal to 26, माते y is equal to 13, कांके 26 by 2, 13, हावे, एकुद फ्रेशन टूमा y नी किमद मुक्ता, एकुद फ्रेशन टूमा y नी किमद मुक्ता, आपने सुमार से, x is equal to 3 into 13, 39, ओके, तो प्राथाम संख्या कही हैसे, प्राथाम संख्या, 39, कांके प्राथाम संख्या माते आपने x लिदो छे, आने 20 संख्या कही हैसे, 13, ओके, तो बे नंबर, बे पुरक कोणो परकी मोटो खुणो नाना खुणा करता अठार आउंस मोटो छे, तो पुरक कोणो शोदो, तो धारो के, मोटो खुणो एक्स अउंस छे, आने नानो खुणो वाई अउंस छे, तो मोटा खुणा ने, आपने जाणिये छे के, पुरक कोणो ना माप्नो शर्वारो केटलो थाए, एक्स अउंस यहाँस, तो एक्स प्लस वाई इस इपल तू 180, तो वाथेग्यो आपने एक्वेशन वाण, आने आमें सुखे छे, के, मोटो खुणो नाना खुणा करता अठार आउंस मोटो छे, तोके मोट्टो खुणो एक्स ए नाना खुणा करता अठा राउंस मोट्टो छे तो आपनने ब्या एक्वेशन मलीगे तवे आ ब्या एक्वेशन ने पर्थी तमे आदेशनी रितनी उप्योग करीने एक्स ने ब्या शोदी शको छो तो एक्स ब्या बर्थ आपनने आपेल आच्छे ते तमे एक्वेशन वनमा मुख सो एल्ले तमने वाई मोडी जासे आने वाई नी किम्माद पछी एक्वेशन टूमा मुखता तमने एक्स मोडी जासे त्रण नम्बर क्रिकेट टिमना कोचे साथ बेट औने छ दड़ाओ अड़ा त्रीसोर मां खरी दिया पच्छेजी त्यामने तेज किम्मत वाणा त्रण बेट औने पांच दड़ाओ सतर सो पच्चास मां खरी दिया तो एक बेट नी किम्मत अने एक दड़ानी किम्मद शोदो धारो के बैटनी किम्मद x छे अने दड़ानी किम्मद y छे एक बैटनी किम्मद x अने एक दड़ानी किम्मद y तो साथ बैटनी किम्मद 7x प्लस 6 दड़ानी किम्मद 6y तो टोटल रूपया के रला था जी 3800 लेके अड़ा 300 आथा एक यू आप एक्वेशन वान खावे तेज किमत वाड़ा 3 बेट आने 5 दडाउं 3 बेट नी किमत 3X प्लस 5Y इस इक्वाल तू 7500 50 रूपीज तो आथा कि आपनों एक्वेशन टू वे आएक्वेशन वान आदेशने रिट एपलाई करवाने तो तमने X औने Y नी किमत मणी चासे एक्वेशन स्वारी एक्वेशन पांड चार दरेक शहेर टेक्सी नो बाड़ू निच्चेद बाड़ा आने अंतर ना प्रमार्मा संयुक्ति रिते लिवाई छे 10 किलोमेटर ना अंतरे अंतर माटे 105 रूपया आने 15 किलोमेटर नी मुसाफरी माटे 155 रूपया नी चोकव में करवी पड़े छे तो नेश्ची बाड़ू केटलू आने प्रती किलोमेटर ना दरे केटली किम्मत चुकवी पड़े छे मुसाफरी 15 किलोमेटर नी मुसाफरी माटे केटलू बाड़ू चुकवी पड़े तो आन्या अपने दारोके सुसोद्वानु छे नेश्ची बाड़ू प्रति किलोमेटर ना दरे चुकावी पड़ेल किम्मत तो धारो के निश्चिद भाड़ू X छे अन्ने प्रति किलोमेटर ना दरे चुकावी पड़ती रकम Y रूपया छे 10 किलोमेटर ना अंतरे केटला रूपया चुकावी चे 10 किलोमेटर ना केटलू थासे 10Y is equal to 105 तो आथाई की एक्वेशन 1 अन्ने सुकह चे के 15 किलोमेटर माटर केटली रकम चुकावी पड़े चे 105 जुके तो निश्चिद भाड़ू तो फिक्स रहे से प्लस केटला किलोमेटर 15 किलोमेटर माटर तो टोटल केटला चे 105 तो आथाई की एक्वेशन 2 हवे एक्वेशन 1 मां आपने एक्स निकी मत लही लही तो एक्वेशन 1 पर्थी आपने एक्स केटला मार से 105 माइनस 10Y हवे एक्वेशन तुमा एक्स निकी मत मुक्ता एक्स पांच माइनस 10Y प्लस 15Y इस एक्वाल तो एक्स निक पंचावन minus एक्स निकी 5-5, 0, 5-05, 1-1, 0, 5y is equal to केटला मारे, 25 तो y is equal to 10 तो x केटला मार से, एक्वेशन वनमा y बर अबर टैन मत यहाओ, एक्वेशन 1 वनमा y बर अबर तैन मत ता, एक्वेशन 1 बर अबनमा y बर अबर तैन मत ता thi तो मासे x plus 100 is equal to 105 and x is equal to 5 तो आपन में सुमरी के लिस्चित भाडु के लिस्चित भाडु के लिस्चित भाडु 5 रुप्या और रति किलो मीटर भाडु के लिस्चित भाडु अंसर माले लिस्चित भाडु के लिस्चित भाडु के लिस्चित भाडबका अने प्रति किलो मीटर न दरें 10 रुप्या छुका भी पड़े चेख मार आवेसु क्या छे कि मुसाफरे 25 किलमीटर मुसाफरी माटे केटलू बाड़ू चुक्यू होसे तो आपने चू करीशू x plus 25y तो केटला मड़ी चासे 5 plus 25 into 10 250 is equal to 255 रूपया तो 25 किलमीटर ने मुसाफरी माटे केटलू बाड़ू चुक्यू पड़ियो से 25 रूपया तो सो करीए आपने इन्या पहले आपने समी करानों केवी रिते मारे आता x plus 10y 10 किलमीटर माटे आपने सूली दू आतू 10y तो 25 किलमीटर माटे आपने सूली दू 25y ओके तो x ने आने y ने किमत मुक्ते आपने सूली जासे सायूत तबाड़ू के जे तेमने 25 किलमीटर ने मुसाफरी माटे चुकवू पड़ियो हसे तो ते केटलू छे 25 रूपया Q5. एक अपुन नांक ना अंश अने छेद बन्देमा 2 उमेर्टा ते 9 by 11 बने छे अपुन नांक ना अंश अने छेद माँ थी 3 चेद बन्देमा 3 उमेर्टा ते 5 by 6 बने छे तो अपुन नांक शोदो तो तारो के अंश केटलो छे 5 x छे अने 4 y छे तो फ्यू केचे अन्श माँ 2 उमेर्टा अन्श केटलो थाई जासे x प्लस 2 अने छेद माँ 2 उमेर्टा सुबने जासे y प्लस 2 तो आपने अंपुन नांक यो बने छे 9 by 11 तो अने आपने व्यापक्स्वरूत माँ फिर अभी तो सुमर से आपने 11 x 11 x plus 22 is equal to 9 y plus 18 माटे 11 x minus 9 y is equal to 18 minus 22 means minus 4 आथे क्यों अपने इक्वेशन बन हावे सुगे छे के जो अपुन नांक ता अन्श अने छेद बन्ने माँ 3 उमेर्टा तो 3 उमेर्टा तो 32 सुथाई जासे x plus 3 अने y plus 3 तो केटला माणे छे 5 by 6 तो अभी आने उम्केल ता सुमर से वे आपक फ़रूप केट उमर से 6 x plus 3 उन्टो 6 18 plus is equal to 5y plus 15 माटे 6 x minus 5y is equal to minus 3 ता अथाइक एक्वेशन 2 तो अभे एक्वेशन 1 अने एक्वेशन 2 ने तो में आदेश नी रिते जाते प्रैत्ना करी सकोचो स्वाल्व करवाना क्वेशन 6 पांच वर्ष बच्छी जेकब नी उम्मर तेना पूत्रानी उम्मर करता त्रण गणी हशे अने 5 वर्ष पहला जेकब नी उम्मर तेना पूत्रानी उम्मर थी साध गणी होई तो तेमनी वर्तमान उम्मर सोदो तो धारों के वर्तमान उमर जेकब नी केटली छे जेकब नी वर्तमान उमर X वर्ष अने दिकरा नी तेना पूतरा नी उमर केटली छे वाई बर्ष तो तूप केछे के पुत्र नी उम्मर करता पांच बर्ष पच्छी लगे एकस प्लस फाइब यार जेकब नी उम्मर हशे अनि तेना दिक्रा नी उम्मर केटली आसे y plus 5 यह तो 5 बर्स बच जेकब नी उम्मर तेना पूत्रा नी उम्मर करता 3 गणे शने जेकब नी उम्मर के टली आसे तेना पूत्रा नी उम्मर करता 3 गणे y plus 5 इंटू 3 तो x plus 5 is equal to 3y plus 15 बाटे x minus 3y is equal to 15 minus 5 10 तो अथे यह आप में इक्वेशन वन आने बचे सुगे चे 5 वर्स पहला यह लेके जेकब नी उम्मर के टली आसे 5 वर्स पहला x minus 5 वर्स आने तेना दिख्रानी के टली आसे y minus 5 वर्स तो शुखे चे के 5 वर्स पहला जेकब नी उम्मर तेना पूत्रा नी उम्मर थी साध करी होर तो तेना पूत्रा नी उम्मर के टली छे साध गरनी तो आपे इंटू 7 करी देशे तो उम्मरे x minus 5 is equal to 7y minus 35 तो सुता ही जासे x minus 7y is equal to minus 35 plus 5 minus 30 एक्वेशन 2 तो आवे equation 1 आने 2 नो आदेशनी रिते आपने उकेल में भी लाइसे तो आदेशनी रित तम्हें या एपलाई कर सो तो तो तम्हें x नी वाई मी किनमत मल जासे लेगे जेकेब नी उम्मर आने त्याना पूत्रा नी उम्मर तो आपन जो तम्हें क्वेरी होए तो तुम समय मा अमारी वेबसाइट उपर आना स्वालवेड एक्जाम्पल ने पीडियाप मल जासे तो जो तम्हें अमारा वीडियो पसंद आवे तो अमारी चैनल ने लाइक करो शेर करो और सब्स्राइब करो थैंक यू